हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज इस वीडियो में हमारे पास आ चुका है Redmi Note 12 Pro, जो कि Redmi Note series का लेटेस्ट 5G smartphone है। आज इस वीडियो में मैं आपको इस फोन के 40 से ज्यादा अमेजिंग features के बारे में बताने वाला हूं, जिनकी मदद से आप इस फोन को ज्यादा अच्छे से यूज कर पाएंगे। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अच्छा लगा। चलिए जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहली चीज आपको बताना चाहूंगा कि इस फोन में आपको नया कंट्रोल सेंटर मिल जाता है, जिसको अब अगर आप देखेंगे तो इसमें आपको वॉल्यूम के लिए भी एक इस तरीके का स्लाइडर दिया हुआ है। इस कंट्रोल सेंटर की ही एक और बहुत ही अच्छी बात मुझे ये लगी कि यहाँ पर अब आपको एक डायरेक्ट गूगल पे का ऑप्शन दे दिया गया है। आज के टाइम पे यूपीआई काफी ज्यादा कॉमन हो गया है, मैं खुद गूगल पे बहुत ज्यादा यूज करता हूं, तो अब जब भी आपको यूज करना है तो डायरेक्टली यहां से आप यूज कर सकते हैं। By default always on display को डिसेबल किया गया है। ये फोन जो है सुपर एमोलेड बहुत ही अच्छी डिस्प्ले के साथ आता है और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को एनेबल करने के लिए आपको सेटिंग्स में यहाँ पर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के अंदर जाना होगा। इसको बस यहाँ से एनेबल कर दीजिए और यहाँ पर काफी सारे अच्छे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। उसी के साथ नोटिफिकेशन इफेक्ट का जो फीचर है वो भी बाय डिफॉल्ट डिसेबल करके आपको दिया गया है। अगर आप चाहें तो इस तरीके की लाइट्स जो हैं वो नोटिफिकेशन इफेक्ट की तरह आप यूज कर सकते हैं। जब भी फोन बंद है कोई नोटिफिकेशन आएगा तो इस तरीके की लाइटिंग इफेक्ट आपको मिल जाएगी। एक बहुत ही ज्यादा यूजफुल फीचर जो मुझे इस फोन में लगता है वो है साइड बार का, जो कि अगेन बाय डिफॉल्ट डिसेबल है और उसको ढूंढना काफी मुश्किल है क्योंकि वो सेटिंग्स में Special Features के अंदर फ्लोटिंग विंडोज के अंदर आपको दिया गया है। यहाँ पर आपको साइड बार का ऑप्शन मिलेगा, इसको आप ऑलवेज शो के ऊपर सेलेक्ट कर सकते हैं और अगर आप ऑलवेज शो करते हैं तो इस तरीके का एक साइड बार आपको मिलता है। बहुत ही छोटा सा है, मिनिमलिस्टिक सा है, लेकिन काफी स्मूथ तरीके से ये काम करता है। और एक और खासियत इसकी ये है कि इसके ऊपर अगर आप टैप करते हैं तो ऑटोमेटिकली ऐप जो है वो फ्लोटिंग विंडो की फॉर्म में ओपन होता है। और इस साइड बार की एक और बड़ी खासियत ये है दोस्तों कि इसी साइड बार को as a video tool box भी आप यूज कर सकते हैं। आपको बस इसकी सेटिंग्स में वीडियो ऐप्स को सेलेक्ट कर देना है। Let's say YouTube हमने यहाँ पर सेलेक्ट किया है, तो जैसे ही यूट्यूब को आप ओपन करेंगे ये साइड बार जो है वो वीडियो टूल बॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं और भी काफी सारे ऑप्शंस ऐड हो जाते हैं। एक सबसे बढ़िया फीचर जो मुझे यहाँ पर लगता है वो है play video sound with screen off. मतलब कि अगर आप स्क्रीन को बंद करके सिर्फ साउंड प्ले करना चाहते हैं, अगर आप सॉन्ग सुनते हैं या कोई कमेंट्री सुनना चाहते हैं, जो कि यूट्यूब प्रीमियम का एक फीचर है, वो यहाँ पर आप फ्री में यूज कर सकते हैं इसकी मदद से। और इतना ही नहीं दोस्तों, इस वीडियो टूल बॉक्स के अंदर और भी अच्छे features आपको मिल जाते हैं, जैसे कि अगर आपको स्क्रीन रिकॉर्ड करना है उसका डायरेक्ट ऑप्शन यहाँ पर आपको दिया गया है। स्क्रीन रिकॉर्डिंग की बात करें तो इस फोन में मैक्सिमम आप फुल एचडी क्वालिटी में रिकॉर्ड कर सकते हैं। हालांकि वीडियो क्वालिटी आप 60 एमबीपीएस तक सेलेक्ट कर सकते हैं। साउंड सोर्स आप माइक या सिस्टम साउंड दोनों चूज कर सकते हैं और फ्रेम रेट जो है वो मैक्सिमम 30 एफपीएस तक का आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। यहाँ पर ही आपको डोल्बी एटमॉस का सपोर्ट भी मिल जाता है। अगर आपको इसको एनेबल या डिसेबल करना है वो आप यहाँ से कर सकते हैं और उसी के साथ उसकी बहुत सारी और सेटिंग्स भी यहाँ पर आपको मिल जाती हैं। डोल्बी एटमॉस की आप और भी काफी सारी सेटिंग्स हैं जो कि आप सेटिंग्स में साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर नीचे अगर आप स्क्रॉल करते हैं तो साउंड इफेक्ट्स के अंदर से कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपको कोई प्रीसेट एनेबल करना है या फिर इक्वलाइजर की मदद से साउंड को कस्टमाइज करना है, वो सब चीजें यहाँ पर पॉसिबल हैं। अब क्योंकि इस फोन में डोल्बी विजन का सपोर्ट भी मिलता है जिसकी मदद से कलर्स एनहेंस होते हैं, तो यहाँ पर आपको एक स्टाइल का ऑप्शन भी दिया गया है जिसकी मदद से अगर आप चाहें तो आप वीडियोस के कलर्स को भी ज्यादा एनहेंस कर सकते हैं। इवन अगर आप चाहें तो ब्लैक एंड व्हाइट यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ब्लैक एंड व्हाइट हो जाएंगे सारे कलर्स। तो ये एक बहुत अच्छा फीचर जो यहाँ पर आपको दिया गया है। और इस साइड बार का एक और खास फीचर ये है दोस्तों कि इसी साइड बार को आप गेमिंग टूल बार की तरह भी यूज कर सकते हैं। आपको बस यहाँ पर अपनी गेम्स को सिलेक्ट करना है और फोन ऑटोमेटिकली जब भी आप उस गेम को चलाएंगे तो इस साइड बार को गेमिंग टूल बार में कन्वर्ट कर देगा। इस फोन में फ्लोटिंग विंडोज का सपोर्ट भी आपको काफी अच्छे से दिया गया है। किसी भी ऐप को ओपन करके बस आपको रिसेंट्स में जाना है, उसके ऊपर लॉन्ग टैप करना है और यहाँ पर ये जो थर्ड ऑप्शन आपको मिलता है इसकी मदद से आप किसी भी ऐप को फ्लोटिंग विंडो में ओपन कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसको इस तरीके से रिसाइज कर सकते हैं या फिर अगर आप यहाँ पर इसको छोड़ देंगे तो इसको आप मिनी विंडो में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। इस फोन में आपको 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाला काफी स्मूथ डिस्प्ले दिया गया है और एनिमेशंस को आप कंट्रोल कर सकते हैं कि कितना तेज या कितना स्लो करना है। अगर आप होम स्क्रीन के ऊपर लॉन्ग टैप करके सेटिंग्स में मोर में जाते हैं तो यहाँ पर आपको एनिमेशन स्पीड का ऑप्शन मिलता है। अगर आप यहाँ पर रिलैक्स सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आप नोटिस करेंगे कि एनिमेशंस आपको और ज्यादा सुंदर दिखाई देने लगेंगे। होम स्क्रीन के ऊपर राइट साइड अगर आप स्वैप करते हैं तो आपको एक ऐप वर्ल्ड देखने के लिए मिलता है जिसमें काफी सारी एड्स या सजेशंस आपको दिखाई जाती हैं। इसको अगर आपको डिसेबल करना है तो काफी आसान है। अगेन होम स्क्रीन सेटिंग्स में मोर के अंदर आपको जाना है और माइनस वन स्क्रीन को आपको नन के ऊपर सेलेक्ट कर देना है। एक और बहुत ही अच्छा ऑप्शन जो होम स्क्रीन सेटिंग्स में मुझे लगता है वो है अरेंज आइटम्स इन रिसेंट्स का। बाय डिफॉल्ट अगर आप देखेंगे तो रिसेंट्स विंडो में इस तरीके से आपको एप्स दिखती हैं, लेकिन अगर आप चाहें तो यहाँ पर हॉरिजॉन्टल सेलेक्ट करके विंडोज को आप इस तरीके से भी रिसेंट्स में देख सकते हैं। अब वैसे तो ये फोन 5G के साथ आता है, लेकिन अगर आप 4G use कर रहे हैं तो 4G का नेटवर्क भी इस फोन में काफी अच्छा आपको मिल जाता है। 4G प्लस कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट आपको इस फोन में काफी आसानी से मिल जाता है। उसी के साथ इस फोन में आपको डायरेक्ट वाईफाई टेथरिंग का फीचर भी दे दिया गया है। मतलब कि जब आपका वाईफाई ऑन है, अगर आप हॉटस्पॉट को एनेबल करते हैं तो आपका वाईफाई बंद नहीं होता, बल्कि वाईफाई और हॉटस्पॉट दोनों एक साथ ऑन हो जाते हैं और इस हॉटस्पॉट की मदद से आप अपने वाईफाई को आगे शेयर कर सकते हैं, अपने फोन को एक तरीके से वाईफाई एक्सटेंडर की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। स्क्रोलिंग स्क्रीनशॉट्स का सपोर्ट भी आपको यहाँ पर दिया गया है। अगर आप एक नॉर्मल स्क्रीनशॉट कैप्चर करते हैं तो यहाँ पर आपको स्क्रोल का ऑप्शन मिल जाता है। फोन अपने आप स्क्रॉल करना शुरू कर देगा जहां तक आपको कैप्चर करना है, उसके बाद डन के ऊपर आपको टैप कर देना है और एक लॉन्ग विंडो को एक ही स्क्रीन में आप कैप्चर कर सकते हैं। एक और अच्छा फीचर मुझे इस फोन में सनलाइट मोड लगा। अगर आप आउटडोर्स में फोन बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते हैं तो सेटिंग्स में डिस्प्ले में ब्राइटनेस लेवल के अंदर आपको सनलाइट मोड का एक ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप अपने फोन में ऑटो ब्राइटनेस को मोस्टली डिसेबल रखते हैं, लेकिन अगर आप कभी धूप में चल जाएंगे तो फोन एकदम से डार्क हो जाता है, कुछ भी दिखाई नहीं देता, तो ये सनलाइट मोड काम करता है और आपके फोन की ब्राइटनेस को बढ़ा देता है, इवन अगर आपने ऑटोमेटिक ब्राइटनेस को ऑफ किया हुआ है। एक और बहुत ही यूजफुल फीचर आपको यहाँ पर साउंड से रिलेटेड मिलता है।
साउंड एंड वाइब्रेशन में साउंड असिस्टेंट के अंदर आपको मल्टीपल ऑडियो सोर्सेज का ऑप्शन मिलेगा। अगर आप एक टाइम के ऊपर ज्यादा चीजों का ऑडियो प्ले करना चाहते हैं, जनरली क्या होता है कि अगर आपने एक म्यूजिक प्ले कर रखा है, दूसरा म्यूजिक जैसे ही प्ले होता है बैकग्राउंड का म्यूजिक बंद हो जाता है, लेकिन इसको एनेबल करके आप एक टाइम पर एक से ज्यादा म्यूजिक प्ले कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट आपको स्टेटस बार में कनेक्शन स्पीड नहीं दिखाई देती है। सेटिंग्स में अगर आप नोटिफिकेशन पैनल के अंदर स्टेटस बार के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर आपको कनेक्शन स्पीड एनेबल करने का ऑप्शन मिलता है। उसी के साथ बैटरी इंडिकेटर जो है वो आप इन दी आइकन की जगह आउटसाइड दी आइकन भी इनेबल कर सकते हैं ताकि आपको क्लियरली बैटरी परसेंटेज यहाँ पर दिख जाए। एक और यूनिक फीचर जो इस फोन में आपको दिया गया है दोस्तों वो है मल्टीपल फेस अनलॉक्स का। बेसिकली अगर आप फेस अनलॉक यूज करते हैं तो इस फोन में एक से ज्यादा लोग अपना फेस अनलॉक यूज कर सकते हैं। मतलब अगर दो लोग फोन को यूज कर रहे हैं तो दोनों लोग अपना फेस इस फोन में रजिस्टर करके फेस अनलॉक को काफी आसानी से यूज कर सकते हैं। उसी के साथ पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के अंदर आपको प्राइवेसी प्रोटेक्शन पासवर्ड का फीचर भी दिया गया है, जिसकी मदद से आप अपनी फाइल्स को हाइड कर सकते हैं। अगर आप मैसेजेस, फोटोज, फाइल्स, नोट्स किसी भी चीज को प्रोटेक्टेड करना चाहते हैं, हाइड करना चाहते हैं तो ये आपकी हेल्प कर देगा। अगर आप फोन में गेमिंग या कोई भी हैवी टास्क परफॉर्म करते हैं तो सेटिंग्स में बैटरी के अंदर आपको हाई परफॉर्मेंस मोड सेलेक्ट करने का ऑप्शन भी मिल जाता है। हालांकि इसको अगर आप एनेबल करते हैं तो फोन थोड़ा हीट हो सकता है और ज्यादा बैटरी यूज होगा, तो इसको हमेशा के लिए एनेबल मत रखिए, लेकिन जब भी आपको चाहिए तो आप परफॉर्मेंस मोड यूज कर सकते हैं। एक और बहुत ही अच्छा फीचर मुझे इस फोन में ये लगा कि इस फोन में जो सिस्टम ऐप्स के आइकन्स हैं उनको भी आप होम स्क्रीन से हटा सकते हैं, इवन ऐप ड्रॉअर से हटा सकते हैं। ऐप्स के अंदर अगर आप मैनेज होम स्क्रीन शॉर्टकट्स में जाएंगे तो ये थीम्स का आइकन या फिर सर्विस एंड फीडबैक वाला आइकन, डाउनलोड्स का आइकन, म्यूजिक का आइकन, ये अगर आप हटा देंगे तो ये हर जगह से गायब हो जाएंगे, एक तरीके से डिसेबल हो जाएंगे। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे कहीं भी ये आइकन्स आपको नहीं दिखेंगे। और ऐप सेटिंग्स के अंदर ही आपको डुअल ऐप्स मतलब कि ऐप क्लोनर का ऑप्शन भी मिल जाता है। अगर आप एक ही ऐप के दो अकाउंट्स अपने फोन में यूज करना चाहते हैं तो काफी आसानी से कर सकते हैं। और MIUI की एक बहुत अच्छी चीज ये है कि सिर्फ सोशल मीडिया ऐप नहीं, आप किसी भी ऐप का डुअल ऐप क्रिएट कर सकते हैं। और यहाँ पर ही आपको ऐप लॉक का ऑप्शन भी नेटिव तरीके से मिल जाता है, आपको किसी थर्ड पार्टी ऐप की जरूरत नहीं है। और इसके अंदर आप फेस अनलॉक या फेस डाटा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। काफी सारे जेस्टर्स भी आपको मिल जाते हैं, जिसके सेटिंग्स में एडिशनल सेटिंग्स के अंदर आपको जेस्चर शॉर्टकट्स का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर काफी सारे जेस्टर्स हैं। मुझे जो सबसे ज्यादा यूजफुल लगा वो है डबल टैप फिंगरप्रिंट सेंसर का। अगर आप चाहें तो फिंगरप्रिंट सेंसर को डबल टैप करके काफी आसानी से कोई टास्क परफॉर्म कर सकते हैं। यहाँ पर ये ऑप्शंस हैं, इनमें से कोई भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। एडिशनल सेटिंग्स के अंदर ही वन हैंडेड मोड का ऑप्शन भी है, जो कि बाय डिफॉल्ट डिसेबल है, लेकिन अगर आप इसको इनेबल करते हैं तो ये एंड्रॉइड 13 वाला नया वाला वन हैंडेड मोड इसमें आपको मिल जाता है। एडिशनल सेटिंग्स के अंदर ही आपको मेमोरी एक्सटेंशन मतलब कि वर्चुअल रैम का ऑप्शन भी मिलेगा। मेरे पास यहाँ पर छह जीबी रैम वाला वेरिएंट है और इस फोन में आप मैक्सिमम पांच जीबी रैम को एक्सपेंड कर सकते हैं। सेटिंग्स में Special Features के अंदर भी एक बहुत अच्छा ऑप्शन आपको मिलता है सेकंड स्पेस का।
अगर एक से ज्यादा लोग फोन को यूज करना चाहते हैं तो आप डेडिकेटेड एक स्पेस क्रिएट कर सकते हैं यूजर्स की तरह। जब भी आप लॉगिन करेंगे तो जो पासवर्ड आप एंटर करेंगे वही स्पेस आपका खुल जाएगा और आपका डाटा, आपकी फोटोज, आपकी हर चीज आप प्राइवेट रख सकते हैं। इवन एप्स वगैरह जो हैं वो दोनों के स्पेस में डिफरेंट रहेंगी, तो काफी अच्छा तरीका है दो लोगों को फोन यूज करने का। कैमरा के भी बहुत ही अच्छे features आपको दिए गए हैं। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि 50 मेगापिक्सल मोड अगर आप यूज करना चाहते हैं, हाई रेजोल्यूशन फोटोज कैप्चर करना चाहते हैं, उसका ऑप्शन आपको मिल जाएगा। और क्योंकि अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा भी है उसको भी आप यहाँ से इनेबल कर सकते हैं और ये अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा आपकी वीडियोस में भी काम करता है। कैमरा के अंदर सबसे ज्यादा अच्छा ऑप्शन मुझे लगा वॉइस शटर का। अगर आप थ्री बार्स के ऊपर टैप करते हैं तो यहाँ पर आपको वॉइस शटर का एक ऑप्शन मिलता है। इसको एनेबल करने के बाद आपको फोटो कैप्चर करने के लिए बस चीज बोलना है और फोटो आपका ऑटोमेटिकली कैप्चर हो जाएगा। कैमरा के अंदर जो डॉक्यूमेंट्स मोड का ऑप्शन है वो मुझे इस फोन में काफी ज्यादा अच्छा लगा। अगर आप चाहें तो डॉक्यूमेंट्स को डायरेक्टली आप ब्लैक एंड व्हाइट मोड में कैप्चर कर सकते हैं या फिर एनहेंस मोड में कैप्चर कर सकते हैं, जो कि ऑलमोस्ट आपका डॉक्यूमेंट को स्कैन करके काफी अच्छी इमेज आपको प्रोवाइड कर देता है। इवन अगर आप चाहें तो स्कैन्ड इमेज में आप अपना वाटर मार्क भी एनेबल कर सकते हैं। पोर्ट्रेट मोड की बात करें तो यहाँ पर आपको वेरिएबल डेप्थ इफेक्ट का ऑप्शन मिल जाता है बोथ फ्रंट एंड रियर कैमरास में। वीडियोस की बात करें तो आपको बुके वीडियोस का ऑप्शन नहीं मिलता, लेकिन ब्यूटी वीडियोस अगर आपको यूज करना है तो वीडियोस के अंदर ब्यूटीफाई मोड को आप इनेबल कर सकते हैं। स्लो मोशन वीडियोस भी आप इस फोन में कैप्चर कर सकते हैं। रियर कैमरा से आप मैक्सिमम 960 एफपीएस तक जा सकते हैं, लेकिन फ्रंट कैमरा से आप सिर्फ 120 एफपीएस तक का ही स्लो मोशन कैप्चर कर पाएंगे। प्रो मोड भी इस फोन में काफी अच्छा आपको मिल जाता है, काफी सारी सेटिंग्स भी आपको दे रखी है। सबसे अच्छी चीज जो मुझे लगती है कि वीडियोस के अंदर भी प्रो मोड को आप यूज कर सकते हैं और ये थ्री बार्स के अंदर अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर आपको फोकस पीकिंग और एक्सपोजर वेरिफिकेशन जैसे ऑप्शंस भी दिए गए हैं। वीडियोस के लिए और भी बहुत सारे अच्छे मोड्स यहाँ पर आपको कैमरा के अंदर मिलेंगे, जैसे कि शॉर्ट वीडियोस का ऑप्शन आपको मिल जाता है। अगर आपको सोशल मीडिया के लिए डायरेक्टली कोई वीडियो रिकॉर्ड करनी है, आप इसमें काफी अमेजिंग से स्पीड वाले इफेक्ट्स ऐड कर सकते हैं, या फिर आप व्लॉग मोड को यूज करके directly social media ready videos भी बना सकते हैं। और उसी के साथ दोस्तों अगर आप देखेंगे तो और भी काफी सारे मोड्स आपको यहाँ पर दिए गए हैं, जैसे कि पैनोरामा मोड आपको मिल जाता है, टाइम लैप्स मोड है और लॉन्ग एक्सपोजर वाला मोड सेलेक्ट करके भी आप कुछ क्रिएटिव फोटोज कैप्चर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अभी के लिए इस वीडियो में यही था। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अच्छा लगा, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा दोस्तों अगर आप ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना चाहते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।